इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि iQOO के फ़ोन में color inversion setting से क्या होता है, आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, चैनल पे नए सब्सक्राइब करिएगा। ये कैसे कहाँ पर मिलता है, इसके लिए iQOO phone की सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स में जाकर नीचे आना है, नीचे आपको ऑप्शन मिलता है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का, इस पर क्लिक करना है। इस पर आपको नीचे आना है, नीचे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करिएगा। इसमें फिर से नीचे आना है, इसमें देखिए आपको ऑप्शन मिल जाता है कलर एंड मोशन का, इस पर क्लिक करिएगा। इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है color inversion का, इस पर क्लिक करिएगा। अब इसमें दोस्तों देखिए यूज color inversion, तो यूज करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करिएगा तो ये ऑन हो जाएगा। अब देखिए color inversion ऑन हो जाने से क्या होता है कि आपके स्क्रीन का कलर यहाँ पर दोस्तों आ, दोस्तों जो है उल्टा हो जाएगा। मतलब कि दोस्तों जो आपका स्क्रीन के बैकग्राउंड का कलर पहले दोस्तों दिखता था वाइट, तो दोस्तों तो दोस्तों यहाँ पर वो वो दोस्तों पिंक कलर में हो जाएगा आपके स्क्रीन के दोस्तों बैकग्राउंड का कलर। और टेक्स्ट का कलर दोस्तों रहता था ब्लैक, तो टेक्स्ट का कलर हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों वाइट। पर दोस्तों ज़्यादा ज़्यादातर mobile में मैं ये देखता हूँ कि स्क्रीन के बैकग्राउंड का कलर ब्लैक हो जाता है, पर iQOO के mobile में ये हमें देखने को मिल रहा है कि बैकग्राउंड का कलर गुलाबी हो गया है और टेक्स्ट का कलर ब्लैक से वाइट हो गया है। हालांकि हो सकता है ये चेंजेस आपको शो नहीं कर रहा होगा क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर पाता है, पर जब आप इसे ऑन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इससे क्या होता है। तो ये ऑन करेंगे तो कलर उल्टा हो जाएगा, बंद रखेंगे तो देखिए टेक्स्ट का कलर आपको ब्लैक दिखता है, स्क्रीन के बैकग्राउंड का कलर वाइट। पर ऑन करेंगे तो टेक्स्ट का कलर हो जाएगा ब्लैक से वाइट और स्क्रीन के बैकग्राउंड का कलर वाइट से दोस्तों पिंक यहाँ पर हो जाता है, मतलब कलर यहाँ पर उल्टा हो जाता है। और देखिए दोस्तों अगर आप डार्क मोड में इस सेटिंग्स को ऑन करेंगे, सबसे पहले देखिए मैंने डार्क थीम अपने फ़ोन में ऑन कर दिया। अब देखिए डार्क थीम में हम color inversion को यूज करने के लिए यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए डार्क थीम में दोस्तों क्या हो गया कि हमारा टेक्स्ट का कलर हो गया दोस्तों ब्लैक वाइट से, और स्क्रीन के बैकग्राउंड का कलर दोस्तों ब्लैक से हो गया वाइट, मतलब उल्टा हो गया। तो इस तरीके से आप दोस्तों color inversion की सेटिंग्स को यूज कर सकते हैं अपने iQOO के फ़ोन में। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।